नमस्क्रार दोस्तो, स्वागत है आपका गैन सेक्षन यूटूब चानल में, आज मैं आपको एक इंडूस की जो फाईल सिस्टीम होती है, जो दो प्रकार की मेंली फाईल सिस्टीम होती है, एक होता है फैट और एक होता है एंटी एफस, तो आज इस वीडियो में हम कर देखिए ntfs और एक फैट यह दो सिस्टीम है आज हम जान रहे है कि ntfs क्या है तो जैसे आप सब को पता है जब भी आप computer में जाते है और उस पर ड्राइव होता है यहां पर टाइप होता है और उसके नीचे बगल में सबस्कें चáकी आप कि जानने से पहले की सबस्क्राइब को दिकिन ब्सक्राइब के matter अक्रण करस्द话 को पता है, सबस्क्राइब के सब्सक्राइब के का है, किइस अधोगर में अपनिन नीचे permissions Cancer उसमें डाटा को structure और manage करने के लिए store करने के लिए file system को उपर किया जाता है जैसे मान लीजिए आपके hardx है SSD में कोई भी data होगा वो किस तरह से रहना चाहिए जैसे की file की size कैसे हो ज्यादा से ज्यादा कितनी file की size हम उसमें रख सकते है फाइल का नाम किस तरह से दे सकते हैं यह सब उस file system के ऊपर निर्वर करता है अगर यह file system ही नहीं होगी तो हम उस पे data store नहीं करेंगे data store कर भी लेंगे तो कैस तरह से क्या format भी कर सकेंगे यह हमें नहीं पता चलबाएगा तो यह देखिए यह computer data वस्ती तरह में store करने के लिए Windows operating system मुख्य तोर पर दो system करता है एक fat है और एक ntfs है तो आज हम जानेंगे ntfs file system क्या होता है तो ntfs जो file system है यह अब्रेविशन है और यह file system was developed by Microsoft to meet requirement of business application and introduced in July 1993 with Windows NT 3.1 यह introduce किया गया था 1993 में यह और इसका full form होता है new technology file system तो यहां पर हम सब को पता है कि आज ntfs सबसे ज़्यादा यूज़ के जाने वाला file system है तो कि विंदोस देन एट विंदोस 2000 में भी फ्राथमिक file system यूज़ किया जाता है ntfs के पास क्यों यूज़ कि यूज़ किया जाता है और यह 256 डेटा की memory के साथ में support करता है 256 TB data बहुत होता है दोस्तों और यहां पर multi streaming होता है यूज़ को भी यह support करता है इसमें यह विशिष्टा यहां मिलते है तो इसके basic views था हम आपको बता देता है इसमें hard drive से data पढ़ने और लिखने की उच्छे गति होती है यह स्वता file record करने में समर्तन है अधिक स्थीर है और विश्वस निया है और यह network में भी data को साजा और access किया जा सकता है इससे file encryption सुविधा मिलती है vertical file और folder इसके उच्छा सुरक्षा है यह dual booting system के साथ में भी आता है तो इस तरह से आज हमने आपको NTFS file system के बारे में बता है आने वाली वीडियो में हमें fat system के बारे में बताऊंगा fat system में बहुत सारे परकार होते है वो भी मैं इसी में बताऊंगा को किस तरह से वर करते है यह भी बताऊंगा प्लीज चानल को सब्सक्राइब करें मिलते गिलने वीडियो में तब तर के लिए धन्यवाद थैंक्स